नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जयप्रकाश और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Vishwakarma auto center. दोस्तों आज हमारे सामने आई है R15 का हाफ इंजन फिटिंग कैसे करते हैं। दोस्तों जो R15 version 2 है उसका ये इंजन है, उसके बारे में हम बताएंगे आज। इसमें आई थी प्रॉब्लम सीज होने की, इसमें ऑयल ख़त्म हो गया था, ख़त्म होने के कारण पिस्टन सीज मार गया था, जिसमें ये आवाज़ बन गई थी। क्रैंक शाफ्ट इसकी बिल्कुल ठीक है। जो हम काम करने जा रहे हैं वो करने जा रहे हैं हाफ इंजन का। इसमें सिलेंडर किट चेंज होगी। जैसे कि मैं आपको पार्ट दिखाने जा रहा हूँ, ये सिलेंडर किट है 5796 रुपये की, वर्जन 2। ये वॉल सील है, ये टाइमिंग चेन है। टाइमिंग चेन की जो MRP है 496, 496 रुपये की है। वाटर पंप है, वाटर पंप जो है इसमें टाइम स्पोकर में लगता है। और बाकी अब हम इसको फिट करेंगे, उसके बाद बताएंगे इसमें क्या क्या प्रोसीजर है, कैसे क्या फिट होना चाहिए, जो इसकी टाइमिंग है उस बारे में बताएंगे आपको। जो R15 version 2 है वो 4 वाल इंजन है। तो दोस्तों इसमें 2 वाल इनलेट के होते हैं और 2 होते हैं एग्जॉस्ट के। तो वाल ग्राइंड इसकी सीट बनानी पड़ती है। जैसे ये हम जो वालों की सीट है ये हम अपने पास खुद ही करते हैं, हम ख़राब पे नहीं भेजते हैं। अगर वालों की गाइड ख़राब है, गाइड अगर ख़राब है वो गाइड चेक करने का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें साइड की प्ले ऐसे नहीं होनी चाहिए। अगर इसमें के अंदर प्ले है तो इसमें वाल गाइड लगवाने की ज़रूरत पड़ती है। जो एग्जॉस्ट में है ये हल्की सी 1-1.5 mm की प्ले होती है, इनलेट में बिल्कुल नहीं होती। अब इसमें गाइड हमारी ठीक थी तो इसमें की हमने वॉल ग्राइंड कर रहे हैं एमरी लगा के। ये एमरी होती है, एमरी का डब्बा होता है, इससे हम वॉल ग्राइंड करते हैं। वॉल ग्राइंड करने के बाद हम इसको बिल्कुल साफ़ करके पेट्रोल से इसमें फिर पेट्रोल डाल के चेक करेंगे कहीं कहीं तो पेट्रोल तो लीकेज तो नहीं है। अगर ये वॉल लीकेज रह गए तो दोस्तों इसमें प्रेशर और जो पिकअप है वो नहीं आएगा। तो इसका ध्यान रहे, जब भी कभी आप हेड के वॉल ग्राइंड कराते हो तो इसमें प्रॉपर पेट्रोल डाल के अच्छी तरह से चेक करो। तो फ्रेंड्स ये हमने हेड वॉल ग्राइंड हो गए हैं। अब हम इसको वॉल इसमें हेड के अंदर लगाने जा रहे हैं। सबसे पहले लगाते हैं, सबसे पहले तो हम जो लगाते हैं वालों के स्प्रिंग के अंदर जो सीट होती है ये सीटें नीचे लगाते हैं। फिर जो इसकी वॉल सील है ये वॉल सील लगानी है।
जो वाल जहाँ पे ग्राइंड हुआ है जिस साइड का है तो वहीं पे लगाएं। अगर एक दूसरे में चेंज हो गए तो ये जो इसमें है ये लीकेज हो जाएंगे और हमारा पिकअप भी नहीं बनेगा और स्टार्टिंग में ट्रबल आ जाएगी। दोस्तों इसको फिट करने के लिए देखते हो वैसे तो एक पुलर आता है, पर जो अपना मैकेनिकल है उसमें टाइम लगता है। ये इसको हम हाथ से बैठाते हैं।
एक हाथ लगा, पहले अंगुली लगा बैठ। कैमरे में जुड़ा हुआ। अरे जब इस साइड जगह ना रहती ना, जगह कम हो जाए, इसमें दबा दे खा जाते इसलिए। और बैठ दबा बैठ हो। एक साइड की तो बैठ गया, एक साइड।
दोस्तों ये फिट करने के बाद इसको छोड़ मार के जरूर देखें, कई बार क्या होता है कांटा अलग है तो निकलना चाहिए। इसके बाद कैम शाफ्ट है, कैम शाफ्ट लगानी है। इसके बाद रोकर है। दोस्तों जो रोकर होते हैं एक सेम होते हैं, ये एक दूसरे में एग्जॉस्ट और इनलेट एक जैसे ही होते हैं। तो इसमें ये नहीं है कि इनलेट का अलग है एग्जॉस्ट का अलग है, ये सेम है। फ्रेंड्स जो ये पत्ती होती है ये रोकर की शाफ्ट होती है, उसको लॉक करती है, साथ में करती है कैम शाफ्ट को लॉक। तो किस तरह से लगानी है ये दिखा रहा हूँ जी। ये इसके ऐसे होना चाहिए। उसके बाद ये पत्ती यहाँ पे लग जाएगी। ये साथ में तो लॉक कर रही है, रोकर की पिन को है उसको लॉक करती है, साथ में करती है केम शाफ्ट को लॉक। इसके बाद इसके बोल्ट लगाएं। सबसे पहले निकलती है इसकी गैस किट हेड और सिलेंडर की। ये हमारे हैं पिस्टन रिंग, ये हमारा है पिस्टन, और ये अब निकलता है हमारा सिलेंडर। दोस्तों जो सिलेंडर की खास बात है,
आज को ले रहे हैं
ये हमारा पूरा एल्युमिनियम का होता है।
है भाई मशीन वाले का।
ये सिलेंडर है। इसमें खास जो बात होती है, इसके अंदर जो स्लीव होती है लोहे की वो नहीं होती। इसके अंदर जो प्रॉपर होता है एल्यूमिनियम कास्टिंग, इसमें हल्की जो कोटिंग होती है नामात्र सी, वो हार्ड कास्टिंग होती है, जो अपने इंडिया में इसकी मैन्युफैक्चरिंग है नहीं। मेरे को इसका बारे में तो पता चला था, मैं इसकी ट्रेनिंग के लिए गया था। फ्रेंड्स, जब भी काम करें आप बिल्कुल एक साफ़ करें इसको, हमारे प्रॉपर हाथ साफ होने चाहिए। ये इसके सर्कलिप है, पिस्टन पिन के लॉक, ये पिस्टन पिन, और हमारा ये है piston Yamaha made in Indonesia. मतलब ये हमारे यहाँ का, मैं पहले ही बता रहा था आपको, हमारे यहाँ की मैन्युफैक्चरिंग नहीं है, ये इंडोनेशिया की मैन्युफैक्चरिंग है। इसमें जो एग्जॉस्ट का निशान है वो ये है, ये हमारा जो निशान है ये एग्जॉस्ट की तरफ रहेगा। ये हमारे पिस्टन रिंग है, ये हमारे रेल रिंग, ये कंप्रेसर रिंग, सबसे पहला है ये रिंग, जो इसका ये रिंग का एम बनाना होता है तो इसको नीचे। तो फ्रेंड्स, ये जो पिस्टन रिंग है मैंने डाल दिए हैं। इसका बता देता हूँ, जो नीचे वाला होता है उसका एम बनाना होता है, साथ में जो रेल रिंग होते हैं वो 45 डिग्रीज के उस पर रखना है एग्जॉस्ट की तरफ। बाकी जो कंप्रेसर रिंग है टॉप 2 वो इनलेट वाले की तरफ, और जो कंप्रेसर टॉप 1 होता है वो एग्जॉस्ट की तरफ। ये अपोजिट होते हैं एक दूसरे के।
दोस्तों सबसे पहले हम पैकिंग लगाएंगे, इसके बाद ये एग्जॉस्ट तरफ जाएगा। लॉक लगाने में हमें कपड़ा लगाना चाहिए ताकि लॉक अंदर ना जाए। दोस्तों सिलेंडर को ऐसे लाके उठाए ताकि हमारी रिंग बाहर ना निकल पाए। इससे ये डाउल है हमारे। दोस्तों ये हमारी हेड पैकिंग है।
ये ऐसे डालोगे तो ये गलत हो जाएगी, इसलिए इसको देखकर ही डालें। ऐसे ये प्रॉपर आ जाएगी। ऐसे ये सबसे बारीक रेगमाल होता है, मोटा रेगमाल नहीं मारना है। मोटा रेगमाल मार दोगे तो साइड से प्रेशर लीकेज हो जाएगा। ऐसे ठीक है दोस्तों, चेक करो। उसके बाद इसको असेंबल कर दो, इनके लगा दो। चैन हम बाद में भी डाल सकते हैं।
हमारा क्यों उल्टा पड़ गया तो इतनी चलाओगा।
दोस्तों हमारे 4 बोल्ट है, इसमें वास तांबे की होती है, ज़रूरी होती है। ये आमने सामने के टाइट करें दोस्तों। ये साइड में 2 हल्के नट होते हैं दोस्तों, ये ज़रूरी है। दोस्तों हम इसमें टाइमिंग चैन डालेंगे। ये हमारी टाइमिंग चैन है। अच्छा दोस्तों, हम ये टाइमिंग मिलाने जा रहे हैं अभी, ये देखेंगे आप।
फ्रेंड्स, ये वाल टाइमिंग होती है, ये बिल्कुल एक्यूरेसी होना चाहिए। नीचे से मेरे मिला के ये आप देख भी रहे हो, अगर वाल टाइमिंग हमारी एक दाता भी आउट हो जाती है तो हमारी गाड़ी मिसिंग मारेगी और पिकअप नहीं लेगी। तो ध्यान रहे, जो वाल टाइमिंग है बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये R15 water cooled engine होता है। तो इसमें जो हमारी जो सिलेंडर होता है, इसमें साइड में जो फिश सी बनी होती है, जो और सिलेंडरों में आपने देखा हुआ ये नहीं होता, क्योंकि इसके अंदर जो हमारा कूलेंट चलता है। ये प्रॉपर वाटर कूल्ड इंजन है। वाटर पंप की ये पिन हमारा जो स्टड है इसके अंदर घुसेगा। ये ऐसे हिला हिला के जो वाटर पंप की जो गिरारी है इसको हिला हिला के आराम से बिठा ले। नहीं तो ये अब हमारा वाटर पंप के बोल्ट लगाने जा रहे हैं। इसके बाद हमारा इंजन तैयार, अभी इसके बाद टैपेट सेट करेंगे। टैपेट सेट होने के बाद हमारा इंजन रेडी हो जाएगा और उसके बाद हम गाड़ी में इसको लगाएंगे, फिर उसके बाद गाड़ी स्टार्ट करेंगे।
ये फ्रेंड्स हम टाइमिंग चेन टेस्ट में लगा रहे हैं, इसकी गैस्केट चेंज करते हैं फ्रेंड्स। उसके बाद हम करेंगे टैपेट सेट। टैपेट चेक करने होते हैं। एग्जॉस्ट में होती है 0.88 और इनलेट में होती है 0.6 mm, जो इसमें ओके है। फ्रेंड्स जैसे कि आप देख रहे हैं ये इंजन बिल्कुल अब कंप्लीट हो चुका है। अब इसमें इंजन ऑयल डाल के हम चेसी में लगाएंगे, वो भी हम आपको वीडियो दिखाएंगे। दोस्तों ये इंजेक्टर है, इंजन उतारते वक्त पहले इसका ध्यान रखें, जो इंजेक्टर है इसको खोल के और बाहर निकाल दें। कई बार जो ये कैप होती है ये यहाँ से टूट जाता है और ये इंजेक्टर कम से कम नहीं तो 2000 के आसपास है। एक चीज़ का और ध्यान देना है हम लोगों ने, इंजेक्टर के अलावा जो बैटरी का जो प्लस का तार है, जो ये FI bike के हैं, इसका प्लस वाला तार है, ये हमने डिस्कनेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों इस चीज़ का खास ध्यान रखें। तो दोस्तों जो ये बाइक है हमारी R15 ये ओके हो गई है। इसमें सिलेंडर डालने के बाद हमने स्टार्ट करके आपको बता भी दिया। और फ्रेंड्स अगर आपके पास कोई भी बाइक है और किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम आ रखी है, फ़ोन नंबर है डिस्क्रिप्शन में, आप मेरे को कॉल भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स कोई भी बंदा है, कोई इतना बड़ा मैकेनिक नहीं हुआ है, पर मैं कोशिश करूँगा आपकी समस्या जो बाइक में है वो सोल्व करने की। और हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, thank you.